हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट वेलकम है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं winter special गोभी की पराठे की Recipe लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये पराठे की Recipe आपको बेहद पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये मैं आधा किलो गोभी ली हूँ, जिसे मैं बहुत अच्छे से कट कर ली हूँ और इसे गर्म पानी में नमक डाल के और गोभी को डाल के बहुत अच्छे से धुल ली हूँ। अब मैं इसे चॉप करूँगी। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप ग्रेट भी कर सकते हैं, कद्दूकस की सहायता से कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो ये मैं चॉपर की सहायता से बहुत अच्छे से चॉप कर ली हूँ। अब चलिए आगे की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले पैन में हम टू टेबल स्पून डालेंगे ऑयल और उसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया, कूटी हुई धनिया डालेंगे। मसाले वाली जो धनिया आती है उसको हम कूट के डालेंगे। उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे सौंफ और उसमें हम थोड़ा सा ही डालेंगे हींग। हींग डालने के बाद बहुत अच्छे से हिला लेंगे। जब ये क्रैकर हो जाए फिर इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज, दो हरी मिर्च और दो इंच टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करके मैं डाली हूँ। इन सभी को मैं थोड़ी देर तक भून लूँगी। दो मिनट भुनने के बाद इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ गोभी और गोभी को डालने के बाद बहुत अच्छे से मिक्स करना है, मिक्स करना है और कवर नहीं करना है अभी। अभी हमें दो मिनट तक ऐसे ही कुक करना है इसे गोभी को। उसके बाद बाकी के मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। हम आधा किलो गोभी के हिसाब से इसमें सभी मसाले डाल रहे हैं। अगर आपके गोभी की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप मसालों की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा और नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। तो चलिए दो मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं नमक। नमक वन टीस्पून में डाल रही हूँ। आपको जितना नमक खाते हैं आप उतना डालिए। हाफ़ टी स्पून डाली हूँ हल्दी पाउडर, वन टीस्पून डाली हूँ धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा पाउडर। इसमें मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई मिर्च हाफ़ टी स्पून। इसमें हाफ़ टी स्पून जाएगा गरम मसाला पाउडर और इन सभी को बहुत अच्छे से मैं मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद इसको मैं कर दूँगी कवर। बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही टेस्टी। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस तरह से गोभी के पराठे बना के। तो पाँच मिनट हो गए, बीच बीच में मैं चला के चेक करती रही हूँ। ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, गोभी गल चुके हैं। अब मैं खुले में इसे थोड़ा सा और भून लूँगी ताकि इसमें सोंधापन आ जाए। कवर नहीं करना है। और हम इसको लास्ट में इसमें धनिया, कटी हुई धनिया डाल देंगे। ये बहुत अच्छे से भुन चुका है, गोभी गल चुकी है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कटी हुई धनिया की पत्ती और गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसको आप ठंडा होने दीजिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दी हूँ। अब मैं इसे छोड़ दूँगी बहुत अच्छे से ठंडा होने के लिए। अब चलिए हम आगे की तरफ चलते हैं। इधर मैं तीन कप भर के गेहूं का आटा ली हूँ। इसमें थोड़ा सा नमक और हाथों से क्रश करके मैं डाल रही हूँ अजवाइन। इसमें डालूँगी मैं टू टेबल स्पून घी। घी के जगह पे आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं और टू टेबल स्पून ही दही मैं डाल रही हूँ। इन सभी को बहुत अच्छे से हाथों से मिक्स करूँगी। उसके बाद इसको मैं पानी लगा के एक डो रेडी करूँगी। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया था। फिर मैं थोड़ा सा पानी, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक डो रेडी करूँगी, जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। तो देख सकते हैं इधर बहुत अच्छे से डो लग गया है, बहुत अच्छा लगा है। अब मैं इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रखूँगी। मैं पराठे बनाने से पहले 10 मिनट रेस्ट ज़रूर देती हूँ, इससे पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये पूरे के पूरे हो गए हैं 10 मिनट। अब इसको एक दो पंच लगा के फिर मैं इसका एक थोड़ा सा पोर्शन लूँगी। आप पराठे का साइज़ क्या रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें से पोर्शन लीजिएगा। तो ये देख सकते हैं मैं बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं ली हूँ और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं ली हूँ। अब मैं इसमें लगाऊंगी सूखा आटा और इसको एक कटोरी के शेप में बनाऊंगी। मैं कोई भी पराठा अगर स्टफिंग वाला बनाती हूँ तो इसी तरीके से बनाती हूँ और पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी गोभी का मिक्सचर और इसको दबाते हुए डालूँगी ताकि ये चारों तरफ बहुत अच्छे से एक लेयर की तरह हो। अगर स्टफिंग एक लेयर की तरह हो अंदर तो पराठा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और वही स्टफिंग कहीं ज़्यादा हो कहीं कम हो कहीं हो ही ना तो बिल्कुल भी पराठा टेस्टी नहीं लगता है। तो इसको मैं देखिए कैसे बना ली हूँ। मैं इसी तरीके से बनाती हूँ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब मैं इसे बेल लूँगी, मैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं बना रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसे चलिए सेक लेती हूँ। इसे उलट पलट के बहुत करारा सेकना है। बहुत लोगों को सॉफ्ट पसंद है, बहुत लोगों को करारे पसंद है। तो इसमें ऑयल थोड़ा सा बढ़ा के और थोड़े ज़्यादा देर तक सेकिएगा तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी करारे आपके पराठे बन के रेडी होंगे। तो इधर देख सकते हैं कितने अच्छे सिक्के रेडी हो गए हैं। अब इसे हम तोड़ के हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एक लेयर की तरह अंदर की जो स्टफिंग है ना, एक लेयर की तरह चारों तरफ फैली हुई है। स्टफिंग वाले पराठे ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मैं इसे बटर के साथ खाने जा रही हूँ। आप चाहें तो इसको चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये बिना चटनी का भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप मेरे पराठे की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये पराठे की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइए।